Next question की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन ये है कि इसमें अतिव्यापी क्षेत्र का क्षेत्रफल कितना है ये आपको बताना है। तो सबसे पहले ए बी सी डी दो रेक्टेंगल्स हैं, ए बी सी डी है और बी डी ई एफ है। तो ए बी सी डी, तो ये ए है, ये बी है, ये सी डी, ये एक रेक्टेंगल है और ये रेक्टेंगल है, और एक जैसे रेक्टेंगल हैं, दो समान रेक्टेंगल हैं, मतलब ये ए बी एक दे रखा है और बी सी दो दे रखा है। ई एफ अगर दो है तो ये आपका एक होगा, तो ये एक है और ये आपका दो होगा, तो दोनों एक जैसे रेक्टेंगल हैं। उसके बाद अब अगर मैं सिमिलैरिटी स्थापित करना चाहता हूँ तो सिमिलैरिटी के लिए मुझे पता है कि ये 90 होगा, ये भी 90 होगा, और उसके बाद फिर ये आपका एक है और ये आपका एक है। अगर ये दोनों एंगल्स आपस में सेम होंगे क्योंकि अपोजिट, वर्टिकली अपोजिट एंगल है, उसके बाद अगर ये दोनों सेम है और ये सेम है तो ये वाला एंगल इस एंगल के सेम होगा। अब सेम कंडीशन इसमें और इसमें भी अप्लाई हो रही होगी। इसका मतलब ये है कि ये चारों ट्रायंगल बिल्कुल एक जैसे हैं। अगर ये चारों ट्रायंगल्स बिल्कुल एक जैसे हैं तो अगर मैं इसको x मान लूँ, इसके सामने वाली साइड अगर मैं x मान लेता हूँ तो यहाँ इसके सामने वाली साइड भी क्या हो जाएगी, x हो जाएगी। अगर ये सामने वाली साइड x हो जाएगी तो ये भी x हो जाएगी, और ये एक है तो ये भी x हो जाएगी, और ये 90 है ही। अगर मैं इनका एरिया देखता हूँ, देखिए ध्यान देना, अगर मैं एरिया की बात करूँगा तो इसका एरिया एक राइट एंगल ट्रायंगल है, इसका एरिया मैं आराम से निकाल सकता हूँ क्योंकि एक बटा दो इंटू एक इंटू एक्स, इसका एरिया आ जाएगा एक्स बटा दो, इसका एरिया भी एक्स बटा दो ही आ जाना है, इसका एरिया भी एक्स बटा दो ही आएगा, और इसका एरिया भी कितना आ जाएगा, एक्स बटा दो यूनिट आ जाएगा। ये एरिया आ गया। अगर ये एरिया आ गया तो आपको क्या करना है कि पूरे रेक्टेंगल के एरिया में से x by two plus x by two हटा देना। अब x की वैल्यू किस तरह से निकलेगी जरा वो समझ लीजिए, x की वैल्यू कैसे निकलेगी। तो ये राइट एंगल ट्रायंगल है आपका, अगर ये राइट एंगल ट्रायंगल है, थोड़ा सा मैं आपको इस केस में समझा देता हूँ। ये आपका एक है, ये x है और ये आपका एक राइट एंगल ट्रायंगल है। तो ये टोटल कितना है, तो आप कहोगे कि सर ये टोटल दिया हुआ है ए डी दो है, और ये दो में से अगर मैं x घटा दूंगा तो ये कितना आ जाएगा, दो माइनस एक्स आ जाएगा। तो मैं क्या मैं कह सकता हूँ कि परपेंडिकुलर है आपका x तो उसका एक्स स्क्वायर, बेस है आपका वन यानी कि वन का स्क्वायर, ये बराबर किसके होगा, ये दो माइनस एक्स के स्क्वायर के होगा। अगर मैं यहाँ से x की वैल्यू निकालूंगा तो x square x square plus का one is equal to इसका स्क्वायर खोलूंगा तो चार, एक्स का स्क्वायर एक्स स्क्वायर माइनस का दो इंटू दो इंटू एक्स चार एक्स, इससे ये कैंसिल हो जाएगा, चार एक्स इधर आ जाएगा, चार एक्स इज इक्वल टू कितना, चार में से एक गया तीन, यहाँ से एक्स की वैल्यू आ जाएगी कितनी, तीन बटा चार। अगर x की वैल्यू तीन बटा चार आ जाएगी तो मैं कह सकता हूँ कि अब आपको शेडेड एरिया निकालना कोई मुश्किल बात नहीं है, क्योंकि शेडेड एरिया निकालना अगर है तो शेडेड एरिया में से रेक्टेंगल ABCD के एरिया में से आपको इन दोनों ट्रायंगल्स का एरिया घटा देना है। Triangle CDE plus triangle ABG कह सकते हैं इसको, ABG कह दो। अब ट्रायंगल ABCD का एरिया हो जाएगा दो इंटू एक यानी कि दो, माइनस का इसका area x by two plus इसका एरिया x बाई टू, तो ये आ जाएगा x बाई टू प्लस का x बाई टू यानी कि x। तो ये आ जाता है आपका दो माइनस एक्स, और x की वैल्यू है तीन बटे चार, तो x की जगह आप तीन बटे चार रख दीजिए, तो दो माइनस का तीन बटे चार कितना बनेगा, ये आ जाएगा आठ में से तीन गया पाँच, और पाँच बटे चार आपका एरिया आ जाता है। कितना एरिया आ जाता है, पाँच बटे चार आपका एरिया आ जाता है। बहुत डिटेल में मैंने आपको ये चीज़ बता दी है। सीधा सीधा आपको करना क्या था, एक इंटू दो दो, और दो में से x घटा देंगे तो सीधा सीधा आपका एरिया आ जाएगा। दो में से तीन बटे चार घटाइए, एरिया पाइए। ये बेसिक है इसका। आगे बढ़ते हैं। अब नॉन ओवरलैपिंग एरिया यानी कि नॉन अनशेडेड एरिया निकालना है, तो अनशेडेड एरिया कितना बनेगा सर, ये भी x बाई टू है, ये भी x बाई टू है, और ये भी x बाई टू है, और ये भी x बाई टू है। इसका मतलब x बाई टू को चार, non overlapping area x by two का कितना है, चार है। कह सकते हैं कि सर ये दो एक्स हो गया, और जहां मैं x की वैल्यू रखूंगा तो ये x की वैल्यू तीन बटे चार रखते ही ये आपका आंसर आ जाएगा तीन बटे दो। तो नॉन ओवरलैपिंग एरिया तीन बटे दो स्क्वायर मीटर आ जाना। आगे बढ़ो। आगे ये है कि अगर एक समकोण त्रिभुज है जिसका जिसमें एक राइट एंगल ट्रायंगल है ये ए बी सी पे, और A B C triangle 90, A B C angle 90 degree है, इसमें तीन सर्किल्स आपको फिगर में दिखाए गए हैं, तो बहुत ज़्यादा लैंग्वेज पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। तीन सर्किल है, एक सर्किल तीनों ट्रायंगल की तीनों साइड्स को टच कर रहा है, जो ट्रायंगल राइट एंगल है बी पर, उसके बाद बाकी के जो ऊपर और नीचे सर्किल्स हैं ये आपके दो दो साइड्स को टच कर रहे हैं। आपसे पूछा गया है कि एम ए और एम सी जो है वो दो और तीन है, तो अगर ये एम ए दो है तो ये एम ए एम सी तीन है, तो ये मैं दो एक्स और तीन एक्स मान लेता हूँ। अच्छा, इस बड़े सर्किल की जो रेडियस है वो दो सेंटीमीटर दे रखी है, तो बड़े सर्किल की जो रेडियस है वो कितनी है, ये आपकी दो सेंटीमीटर दे रखी है, तो ये भी आपकी कितनी होगी, ये दो होगी। तो मैं कह सकता हूँ कि ये वाला पार्ट भी दो है और ये भी दो है। अब हमें इतना पता है कि अगर किसी सेम पॉइंट से, सिंगल पॉइंट से एक सर्किल पर दो टेंजेंट खींची गई हैं तो उन दोनों टेंजेंट की लेंथ आपस में बराबर होगी। तो अगर ये दो एक्स होगा तो ये भी दो एक्स होगा। तो अगर इसी तरह से इस पॉइंट से इस सर्किल पर एक टेंजेंट ये खींची गई है और एक ये खींची गई है तो ये तीन एक्स होगा, तो ये भी कितना होगा, तीन एक्स होगा। तो अब हमें पता चल गया कि एक राइट एंगल ट्रायंगल है जिसका परपेंडिकुलर भी पता है, बेस भी पता है और हाइपोटेनस भी पता है। तो आप आ जाइए, एक बार मैं बेस, परपेंडिकुलर और हाइपोटेनस तीनों लिख देता हूँ और आपको बताता हूँ कि बिना उसके भी आप सीधा सीधा सॉल्यूशन पर पहुँच सकते हैं। कैसे? बेस, परपेंडिकुलर और हाइपोटेनस। आपसे पूछा गया है A B plus B C, यानी कि इसकी लेंथ प्लस इसकी लेंथ, दोनों की लेंथ निकालनी है। तो बेस आपके हिसाब से कितना है, तीन एक्स प्लस दो, बेस है तीन एक्स प्लस दो, परपेंडिकुलर है दो एक्स प्लस दो और हाइपोटेनस है दो एक्स प्लस तीन एक्स यानी कि पाँच एक्स। अब एक्स की वैल्यू आप वन टू थ्री या ज़ीरो वन टू थ्री से स्टार्ट कर सकते हैं, वन टू थ्री फोर, एक दो वैल्यूज़ आप ट्राई करके देख लीजिए। हो सकता है कि किसी से आपका पाइथागोरस ट्रिपलेट सेटिस्फाई हो जाए तो आपको स्क्वायर करने वाला जो पाइथागोरस थ्योरम लगाने वाला जो फॉर्मेशन है वो आपको ख़त्म हो जाएगा। तो x की वैल्यू एक लगाता हूँ तो ये पाँच हो जाएगा और ये भी पाँच हो जाएगा। बेस और हाइपोटेनस बराबर नहीं होंगे तो x की वैल्यू एक आप नहीं लगा सकते। दो लगाता हूँ तो तीन दूनी छः, छः, x की वैल्यू जैसे ही मैं दो रखता हूँ तो ये आपका कितना हो जाएगा, ये आपका आठ हो जाना है। X की वैल्यू दो रखते ही ये आपका छः हो जाएगा और x की वैल्यू दो रखते ही ये आपका कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा। क्या ये पाइथागोरस ट्रिपलेट को सेटिस्फाई कर रहा है? हाँ जी कर रहा है। छः आठ दस तीन चार पाँच का रेशियो है, तो इसका मतलब x दो सेटिस्फाई कर रहा है। अगर x दो सेटिस्फाई कर रहा है इसको तो बेस और परपेंडिकुलर का सम, बेस है आपका BC और AB है आपका परपेंडिकुलर, तो आपको AB plus BC अगर जोड़ना है तो AB कितना है, AB आपका सिक्स है और BC कितना है, BC आपका एट है, और अगर हम दोनों को जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, फोर्टीन सेंटीमीटर आपका आंसर हो जाएगा, फोर्टीन सेंटीमीटर आंसर हो जाएगा। अगर इससे भी आप सेटिस्फाई नहीं हो रहे तो बेस का स्क्वायर कितना होता है, तीन एक्स प्लस दो, का स्क्वायर, परपेंडिकुलर का स्क्वायर होगा दो एक्स प्लस दो का स्क्वायर, और उसके बाद हाइपोटेनस का स्क्वायर होगा पाँच एक्स का होल स्क्वायर। यहाँ से आप x की वैल्यू अप्लाई कर निकाल सकते हैं और निकाल कर जब अप्लाई करेंगे तो भी आप A B plus B C fourteen पर ही पहुँचेंगे। तो आपको छोटा रास्ता चुनना है। आगे बढ़ते हैं। अब आपसे पूछा गया है कि ओ वन केंद्र वाले वृत्त की त्रिज्या कितनी है। ओ वन वाले केंद्र वाले वृत्त की त्रिज्या कितनी है, तो हमें इतना पता है कि ये दो एक्स था तो ये चार हो गया, ये तीन एक्स था तो ये छः हो गया, और ये वैल्यू कितनी है, ये वैल्यू ऑलरेडी हमें कितनी दे रखी है, दो दे रखी है, और ये 90 डिग्री है क्योंकि किसी सर्किल से अगर टेंजेंट होकर जा रही है, टच करते हुए कोई लाइन जा रही है, तो वो सेंटर के साथ हमेशा 90 डिग्री बनाएगी, तो ये 90 हो गया। तो अगर मैं इसको H1 मान लेता हूँ, इसे मैं AO को या OA को अगर मैं H1 मान लेता हूँ, तो एक बेसिक फॉर्मेशन आप याद रखिएगा। सीधी सीधी फॉर्मेशन ये है कि इसकी रेडियस अगर आप R मान लेते हैं, इसकी रेडियस R मान लेते हैं, तो R अपॉन में R क्या होगा, H माइनस आर और अपॉन में H प्लस आर। आर कौन सा है सर, आर बड़ी वाली रेडियस होगी, ये आपका आर हो जाएगा, ये आपका आर हो जाएगा। तो आर छोटी वाली रेडियस है जो आपको निकालनी है, बड़ी वाली रेडियस दो है, एच कितना है, तो अगर ये चार है ये दो है, तो एच निकालने के लिए या एच वन निकालने के लिए आप एच वन निकालने के लिए एच वन किस तरह से निकलेगा, अंडर रूट में चार का स्क्वायर प्लस का दो का स्क्वायर कितना बनेगा, दो रूट पाँच आ जाएगा, यानी कि अंडर रूट ट्वेंटी आ जाएगा, तो दो रूट पाँच आ जाएगा। तो मैं कह सकता हूँ कि दो रूट पाँच माइनस का दो अपॉन में दो रूट पाँच प्लस का दो, दो कैंसिल हो जाएगा, तो आर अपॉन टू की जो वैल्यू आ जाएगी वो कितनी आ जाएगी, आर अपॉन टू की वैल्यू आ जाएगी रूट पाँच माइनस वन अपॉन में रूट पाँच प्लस वन। ठीक है, सॉल्व करेंगे तो इसे अगर आप ऊपर लेके जाएंगे तो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा, अगर मैं इसको ऊपर लेके जाता हूं तो ये आ जाएगा आर बटे दो इज इक्वल टू रूट पाँच माइनस वन का स्क्वायर हो जाएगा और नीचे इनके स्क्वायर का डिफरेंस, साइन चेंज हो जाएगा अगर हम रैशनलाइजेशन करते हैं तो ऊपर रूट पाँच माइनस वन का स्क्वायर हो जाना।
और नीचे इनके स्क्वायर्स का डिफरेंस यानी कि चार, ये दो से दो कट जाएगा। सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा पाँच प्लस का एक माइनस का दो रूट पाँच और अपॉन में कितना आ गया, दो आ गया। और सॉल्व करेंगे तो आपको मिल जाएगा तीन माइनस का रूट पाँच, तीन माइनस का रूट पाँच आपका रेडियस हो जाएगी। तो बड़ा आसान सा क्वेश्चन है अगर आप बेसिक्स समझते हैं तो। रैशनलाइजेशन भी इसमें लगा है और एक बेसिक कॉन्सेप्ट भी इसमें लगा है जो आपको पता होना चाहिए during your training session. O two केंद्र वाले वृत्त की त्रिज्या कितनी है, O2 केंद्र वाले वृत्त की त्रिज्या कितनी है। तो आशा करता हूँ इसी तरह से हम ये निकाल लेंगे। सबसे पहले हमें निकालना क्या है, हमें निकालना ये है कि ये छः है, ये दो है, तो अगर मैं इसको OC को H2 मान लूँ, अगर मैं OC को H2 मान लेता हूँ, ध्यान दीजिए, अगर मैं OC बराबर H2 मान लेता हूँ तो H2 की वैल्यू होगी अंडर रूट में सिक्स स्क्वायर प्लस का दो स्क्वायर यानी कि दो रूट टेन, दो रूट टेन हो जाएगी। तो अब कुछ नहीं करना है, अब ये करना है कि आर अपॉन में दो, दूसरी वाली आर यानी कि are two upon में अगर मैं दो कर देता हूँ तो एच कितना है, दो रूट दस और माइनस का दो हो जाएगा और ये आपका आ जाएगा दो रूट दस प्लस का दो हो जाएगा। तो are two upon में टू इसकी वैल्यू हो गई रूट दस, दो कॉमन निकाल के उड़ा देंगे, रूट दस माइनस वन, रूट दस प्लस वन। सॉल्व करेंगे तो ये आपका आ जाएगा कितना, अब इसे सॉल्व कर लीजिए तो आप इसे 22 माइनस चार रूट दस अपॉन में नौ तक पहुंच जाएंगे। कैसे, मैं आपको समझा देता हूँ। Are two upon में टू, ये आपका रैशनलाइजेशन करेंगे तो रूट दस माइनस वन ऊपर पहुंच जाएगा और एक रूट दस इसका साइन चेंज हो जाएगा, ऊपर पहुंच जाएगा तो ये स्क्वायर हो जाना और इन दोनों के स्क्वायर का डिफरेंस नीचे, तो ये आ जाएगा। सॉल्व करेंगे तो ये दस प्लस एक माइनस का दो रूट दस अपॉन में कितना, अपॉन में आ जाएगा नौ। ठीक है, तो ग्यारह माइनस दो रूट दस अपॉन में नौ है तो are to ये दो की गुणा उधर हो जाएगी तो ग्यारह का हो जाएगा बाईस, दो रूट दस का हो जाएगा चार रूट दस और अपॉन में नौ नौ ही रहेगा, आपका आंसर आ जाएगा बाईस माइनस चार रूट दस अपॉन में नाइन। बहुत आसान सवाल। आगे बढ़ते हैं।
जैसा कि नीचे क्वेश्चन में दिया गया है, फिगर में दिखाया गया है कि 10 सेंटीमीटर का एक रेक्टेंगल है जो फिगर में शो किया गया है। उसके बाद इसमें दो एक आइडेंटिकल सेमी सर्कल्स हैं। आइडेंटिकल सेमी सर्कल्स कौन से दिखाई दे रहे हैं? ये सेमी सर्किल और ये सेमी सर्किल, ये आइडेंटिकल सेमी सर्कल्स हैं। और उसके बाद फिर बाकी की अदर फिगर्स हैं, ठीक है। अब ध्यान दीजिएगा, ये फिगर ये नहीं बताया गया है, तो ये यहाँ से यहाँ तक कितना दिया गया है, ये यहाँ से यहाँ तक आपका दस दिया गया है। अगर ये यहाँ से यहाँ तक दस दिया गया है तो मैं कह सकता हूँ कि सर ये कितना होगा, ये पाँच होगा। तो ये अगर पाँच है और ये एक सेमी सर्किल की रेडियस है तो ये भी पाँच होगा, ये भी पाँच होगा और ये भी पाँच होगा। तो मैं कह सकता हूँ कि सर ये भी कितना होगा, पाँच होगा। अगर ये पाँच होगा तो ये कितना होगा, ये भी पाँच होगा, ये भी पाँच होगा। अब आप ज़रा चेक कर लीजिए कि अगर मैं इसको ध्यान देंगे, अगर ये कहा जा रहा है कि ये सर्किल की अगर मैं बात करूं, इस सर्किल की, तो इस सर्किल का जो डायमीटर है वो ये है। अगर इस सर्किल की डायमीटर ये है तो इस सर्किल, ये ऊपर वाला सेमी सर्किल हो गया, नीचे भी सेमी सर्किल हो गया। अगर ऊपर वाला सेमी सर्किल में मैं कोई एंगल बनाऊंगा तो वो हमेशा 90 डिग्री होगा, तो मैं कह सकता हूं कि ये एंगल कितना होगा, 90 डिग्री होगा। तो अब आप मुझे बताइए कि ट्रायंगल ई ओ एफ का एरिया कितना होगा। तो ट्रायंगल ई ओ एफ का जो एरिया बनेगा, area of triangle E O F ये बनेगा, अगर मुझे एक आइसोस्केलस राइट एंगल ट्रायंगल दिया गया है और इसका आ, ये पाँच है, ये पाँच है, तो मैं क्या कर सकता हूँ कि अगर दोनों साइड्स दे रखी हैं तो मुझे पता है कि ये होगा एक बटा दो गुणा में पाँच गुणा में पाँच, कितना आ जाएगा पच्चीस बटे दो, यानी कि twelve point five square centimetre आपका एरिया आ जाएगा। Twelve point five square centimetre आपका एरिया आ जाएगा। बहुत आसान सा सवाल था। अब आगे बढ़ते हैं। अब आपसे पूछ रहा है कि समलंब ए ई एफ बी का क्षेत्रफल कितना है, तो इसका क्षेत्रफल कितना होगा इस वाले पार्ट का। तो सबसे पहले हमें दोनों पैरेलल लाइंस का एरिया पता होना चाहिए कि दोनों पैरेलल लाइंस कितनी है। तो ये लाइन का तो मुझे पता है कि ये रेक्टेंगल की साइड है, वो आपको दस दे ही रखी है ऑलरेडी, ये दस है, इस केस में ये दस दे रखा है, बता रहा है कि जो रेक्टेंगल है वो दस सेंटीमीटर लंबाई का है। तो अगर ये रेक्टेंगल दस सेंटीमीटर लंबाई का है तो इससे आगे फिर ये क्या आ जाएगा, तो अगर ये पाँच है तो ये कितना होगा, हम कह सकते हैं कि सर अगर ये ये पाँच है और ये पाँच है, तो कहा जा सकता है कि ये कितना होगा, तो ये होगा पाँच रूट टू, क्योंकि ये 90 डिग्री है और 90 डिग्री पर ये दोनों साइड्स हैं, तो इसका जो हाइपोटेनस होगा, इस आइसोस्केलस राइट एंगल ट्रायंगल का जो हाइपोटेनस होगा वो ए रूट टू होगा। इसका मतलब मैं इसको लिख सकता हूँ पाँच रूट टू, तो ई एफ बराबर पाँच रूट टू आ गया। मतलब ये भी आपको पता चल गया। दूसरी पैरेलल साइड आपको ऑलरेडी पता है, तो अब आपको निकालना है हाइट। तो जो ये हाइट होगी वही ये हाइट होगी, क्योंकि इस सर्किल की जो रेडियस होगी वो ये भी है और ये भी है, इसका मतलब ये और ये हाइट आपस में बराबर होंगी। तो ये हाइट कितनी होगी, तो ये पाँच है, ध्यान देंगे एक बार, अगर ये पाँच है तो ये कितना होगा, ये पाँच रूट टू है, तो ये वाला पार्ट कितना होगा, तो आप कहोगे कि सर ये पाँच बाई रूट टू होगा। अगर ये पाँच बाई रूट टू होगा तो मैं कह सकता हूँ कि सर ये इस सर्किल की रेडियस है ये भी, तो ये भी इस सर्किल की क्या होगी, रेडियस होगी। तो ये भी आपका कितना आ जाएगा, ये पाँच बाई रूट टू आ जाएगा। कितना आ जाएगा, पाँच बाई रूट टू आ जाएगा। तो बस हमें पता चल गया कि यहाँ से यहाँ तक जो हाइट है वो कितनी है, वो है पाँच बाई रूट टू। अब अगर मैं इसका एरिया निकालता हूँ तो वो कैसे निकलेगा, one by two sum of parallel sides दस प्लस का फाइव रूट टू, और उसके बाद हाइट, हाइट है फाइव बाई, मैं रूट टू से अगर मैं डिवाइड कर दूं इसको तो एक बटा दो, रूट टू से डिवाइड करूंगा तो ये आ जाएगा फाइव रूट टू और ये आ जाएगा फाइव और साथ में कितना आ जाएगा, फाइव आ जाएगा। ठीक है, अब ध्यान देंगे एक बटा दो, पाँच तो ये है बाहर और पाँच कॉमन ले लेंगे तो ये पच्चीस बटा दो आ जाना है, गुणा में कितना, रूट टू प्लस का वन, पाँच कॉमन निकालने के बाद। अच्छा, रूट टू की वैल्यू क्या लेने के लिए बोला गया है, रूट टू की वैल्यू वन पॉइंट फोर लेने के लिए बोला गया है, तो रूट टू की वैल्यू वन पॉइंट फोर ले लेते हैं, तो ये आ जाएगा twenty five by two, root two की वैल्यू हो जाएगी वन पॉइंट फोर प्लस का वन। आगे सॉल्व करेंगे तो ये टू पॉइंट फोर हो जाएगा, टू पॉइंट फोर तो twenty five by two, two point four को दो से डिवाइड करेंगे तो वन पॉइंट टू हो जाएगा, और पच्चीस को बारह से मल्टीप्लाई करेंगे तो तीन सौ, तीन सौ से एक से पहले पॉइंट लगाएंगे तो थर्टी स्क्वायर सेंटीमीटर अपना एरिया आ जाएगा। तो ये बड़ा बेसिक सा इसकी कैलकुलेशन है, अगर आप ये समझ गए। तो अब आप आगे आ जाइए। अब आपसे पूछ रहा है कि छायांकित भाग का क्षेत्रफल कितना है, तो हमें पता है कि ये पाँच है और ये भी पाँच है, तो ये रेडियस पाँच है। तो अगर हमें छायांकित भाग निकालना है तो हमें क्या करना है कि इस पूरे सेक्टर का एरिया निकालकर अगर मैं इस ट्रायंगल का एरिया इसमें से कम कर देता हूँ तो मुझे छायांकित भाग का आधा मिल जाएगा। भाई मैं ये कर रहा हूँ कि मैं इसका ये एरिया निकाल रहा हूँ। सबसे पहले मैं कौन सा एरिया निकाल रहा हूँ, मैं ये एरिया निकाल रहा हूँ, ये वाला। तो ये वाला एरिया किस तरह से निकलेगा, तो आप कहोगे कि सर ये वाला जो एरिया निकलेगा वो इस तरह से निकलेगा कि एक बटा दो ये पाई गुणा में पाँच का स्क्वायर, ठीक है, और इसका ये 90 डिग्री है तो टोटल 360 में से आपने कितना लिया है, 90 लिया है, तो 90 अपॉन में 360। उसके बाद अगर इसमें से मैं ट्रायंगल घटा देता हूँ, अगर इसमें से मैं ये घटा देता हूँ तो मुझे क्या मिलेगा, तो मुझे ये वाला एरिया मिल जाएगा, ये वाला, और ये वाला एरिया मिल जाएगा। इसमें से मैं ट्रायंगल घटा देता हूँ तो ट्रायंगल कितना है, बारह पॉइंट पाँच, और इसमें ये वाला एरिया मिल गया और इस जैसा ही ये ऊपर वाला है तो मैं कह सकता हूँ कि इसका ही डबल कर दीजिए, तो इसका मैंने क्या कर देना है, डबल कर देना है, बस यही मेरा शेडेड एरिया हो जाएगा। समझिए, सबसे पहले मैंने इस सेक्टर का जो 90 डिग्री वाला सेक्टर है ये ले लिया, इसमें से ट्रायंगल हटा दिया जो ऑलरेडी मेरे पास साढ़े बारह दिया, मैंने पहले ही क्वेश्चन में निकाला था 12.5, ये घटाने के बाद मुझे ये मिल जाएगा और मुझे पता है कि ये वाला पार्ट भी इस जैसा ही है, तो जो मुझे ये मिला है इसका ही मैंने क्या कर देना है, डबल कर देना है। तो सॉल्व करेंगे इसको, कितना आ जाएगा, ये एक बटा चार हो जाना, ये पच्चीस, पच्चीस पाई बटे चार माइनस का पच्चीस पाई बटे दो, पच्चीस बटे दो और गुणा में कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। ठीक है, पच्चीस अगर मैं कॉमन निकाल लेता हूँ या दो से अगर मैं मल्टीप्लाई अंदर कर देता हूँ और पच्चीस कॉमन निकाल देता हूँ तो कितना हो जाएगा, पाई बाई टू माइनस का वन, पाई बाई टू माइनस का वन। तो पाई कितना दे रखा है, तो ये आपका आ जाना है पच्चीस, पाई बाई टू का मतलब है तीन पॉइंट एक चार अपॉन में दो माइनस का एक। सॉल्व करेंगे तो ये वन पॉइंट पाँच सात आ जाएगा। वन पॉइंट पाँच सात में से एक घटाएंगे तो पच्चीस गुणा में पॉइंट पाँच सेवन आ जाना। तो पच्चीस गुणा अगर मैं पाँच सेवन करता हूँ तो दो अंकों की कैलकुलेशन आप किस तरह से करते हैं, वो पाँच सत्ते पैंतीस, पैंतीस का क्या आ जाएगा, पाँच आ जाएगा।
उसके बाद फिर पाँच, दो की सात से पाँच की पच्चीस से, पच्चीस और चौदह उनतालीस, उनतालीस और ये तीन कैरी हो गया था इसमें पाँच सत्ते पैंतीस में उनतालीस और तीन बयालीस, बयालीस का दो कैरी आपका आ गया चार, पाँच दूनी दस, दस और चार चौदह। तो सीधा सीधा आप बिना कहीं कोई पेन पेपर उठाए सीधा सीधा दो डिजिट की कैलकुलेशन कर सकते हैं, जो मैंने ऑलरेडी अपनी वीडियोस में सिखा रखी है। तो 14.25 आपका शेडेड एरिया बन जाएगा। क्लियर है? चलो आगे बढ़ते हैं। अब ये बड़ा प्यारा क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को एक बार समझ लीजिए। नाइन पाई वर्ग इकाई क्षेत्रफल वाला एक वृत्त है। अगर इस वृत्त का क्षेत्रफल नाइन पाई है तो मैं कह सकता हूं कि सर अगर पाई आर स्क्वायर नाइन पाई के बराबर है तो पाई से पाई कैंसिल करके यहाँ से मैं आर की जो वैल्यू है वो थ्री ले सकता हूँ। आर की वैल्यू थ्री ली जा सकती है, हाँ जी आर की वैल्यू थ्री ली जा सकती है। अब आपसे पूछ रहा है कि ए बी सी की भुजा की लंबाई कितनी है, तो यहाँ से यहाँ तक कितना, तो आप कहेंगे कि सर यहाँ से यहाँ तक तीन है, ये रेडियस है इसकी, तो इससे आगे बढ़ा दूँ तो ये डायमीटर हो जाएगी यहाँ से यहाँ तक। तो इस ट्रायंगल की जो हाइट हो गई वो सिक्स हो गई। इस ट्रायंगल की हाइट कितनी हो गई, सिक्स। आप कैसे कह सकते हैं हाइट सिक्स हो गई, क्योंकि ये 90 डिग्री, 90 डिग्री कैसे है, क्योंकि इसकी टेंजेंट पर बना हुआ है। तो टेंजेंट सेंटर के साथ हमेशा 90 डिग्री पर होगा, और अगर 90 डिग्री पर ट्रायंगल का वर्टेक्स अगर 90 डिग्री पर बेस के साथ मिल रहा है तो वो ट्रायंगल की क्या होगी, हाइट होगी। तो कोई भी अजम्पशन पर मत जाइए, हर चीज़ आपको टेक्निकली क्लियर पता होनी चाहिए। तो तीन और तीन छः, तो मैं कह सकता हूँ कि ट्रायंगल की जो हाइट होती है, ट्रायंगल की हाइट, हाइट बराबर क्या होता है, साइड इंटू रूट तीन बटे दो, साइड इंटू रूट तीन बटे दो, और ये कितने के बराबर है, तो ये छः के बराबर। तो छः दूनी बारह बटे रूट तीन, यानी कि साइड आपकी आ गई बारह बटे में रूट तीन। और अगर मैं इसको सॉल्व करूँगा तो क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा चार रूट तीन सेंटीमीटर। तो एक ट्रायंगल, इस ट्रायंगल की जो साइड आ गई वो कितनी आ गई, चार रूट तीन सेंटीमीटर आ गई। इस ट्रायंगल की साइड चार रूट तीन सेंटीमीटर हो गई।
आगे बढ़ते हैं। अब आपसे पूछा गया है कि छायांकित क्षेत्र का क्षेत्रफल कितना है। जबरदस्त क्वेश्चन। छायांकित क्षेत्र का क्षेत्रफल कितना होगा, शेडेड पोर्शन। तो सबसे पहले हमें पता है कि ये अगर मैं सर्किल में से ये वाला पार्ट हटा दूं तो मुझे ये वाला शेडेड एरिया मिल जाएगा। ध्यान देना, अगर मैं इसको P मान लूं और इसको Q मान लूं, तो अगर मैं सर्किल में से APQ हटा देता हूं, ये सेक्टर टाइप जो है, तो मुझे ये शेडेड एरिया मिल जाएगा। अगर मैं ट्राइंगल में से ये APQ हटा देता हूं तो ये मुझे मिल जाएगा। तो इसका मतलब ये है कि मैं सीधा सीधा लिख देता हूं कि सर्किल, सर्किल में से मुझे घटाना है ये, उसके बाद फिर जो ट्राइंगल है, जो ट्राइंगल है, ट्राइंगल ABC में से मुझे घटाना है क्या, या ठीक है, तो ट्राइंगल ABC में से मुझे ये घटाना, ठीक। सर्किल में से भी मैंने ये घटा दिया और ट्राइंगल ABC में भी से भी मैंने ये घटा दिया। तो सर्किल का मुझे पता है कितना है, सर्किल का एरिया मुझे ऑलरेडी दे रखा है कितना, नाइन पाई। सर्किल का एरिया नाइन पाई दे रखा है तो मैं सीधा नाइन पाई लिख देता हूँ, ये नाइन पाई हो गया। इसका एरिया कितना बनेगा, इंपॉर्टेंट ये है कि इसका एरिया कितना बनेगा। तो सबसे पहले ये समझ लेते हैं कि अगर मैं इस साइड्स को इस तरह से मिला देता हूँ और ये ट्रायंगल बना देता हूँ, तो मुझे पता है कि अगर ये साइड तीन है, ये साइड तीन है, तो इस ट्रायंगल का मतलब ये एक्स, ये एक आउटर रेडियस है। अगर आउटर रेडियस आर है तो साइड कितनी होगी ट्रायंगल की, तो मुझे पता है ट्रायंगल की साइड को अगर मैं एस मान लूँ तो एस बटे में रूट तीन बराबर आउटर रेडियस होती है। क्या होती है? Outer radius. ट्रायंगल की आउटर रेडियस, ट्रायंगल के बाह्य वृत्त की जो त्रिज्या होगी वो साइड को रूट तीन से डिवाइड करने पर प्राप्त हो जाएगी। ठीक है, समबाहु त्रिभुज का अगर केस है तो, और यहाँ दिख रहा है कि ये एक समबाहु त्रिभुज ए बी सी है, तो एस बटे रूट तीन, तो ओ आर बाहरी रेडियस जो है, बाहरी सर्किल की रेडियस तीन है, तो साइड कितनी हो जाएगी इस ट्रायंगल की, मैं ए पी क्यू ट्रायंगल की बात कर रहा हूँ, साइड ए पी क्यू की कितनी हो जाएगी, तीन रूट तीन। किसकी? ट्रायंगल ए पी क्यू की। अगर ट्रायंगल ए पी क्यू की साइड तीन रूट तीन आ गई तो सबसे पहले मुझे लेना क्या है, मुझे ये लेना है कि इस पूरे सर्किल में से ये कितना आ जाएगा। तो आप कहोगे कि सर ये 120 डिग्री आ जाएगा। 120 डिग्री का मतलब है कि आपका अगर पूरा सर्किल कितने का है, अगर पूरा सर्किल नाइन पाई का है तो नाइन पाई को 120 अपॉन में 360 करेंगे तो ये वाला जो पार्ट है वो कितना आ जाएगा? तो आप कहेंगे कि सर ये वाला जो पार्ट है वो आ जाएगा नाइन पाई गुणा में 120 अपॉन में 360। इसका मतलब इसको कर देंगे, ये आ जाएगा सर तीन पाई, ये आपका तीन पाई आ जाएगा। तो मैं इसको लिख सकता हूँ कि ये तीन पाई आ जाना, तो नाइन पाई प्लस का ट्राइंगल ए बी सी मैंने एक साथ कर दिया, माइनस का टू इंटू ये कर दिया, ठीक है। चलो अच्छा, ट्राइंगल ए बी सी का एरिया किस तरह से निकालेंगे? ट्राइंगल ए बी सी का एरिया बाद में देखेंगे, सबसे पहले इसको देख लेते हैं। तो ये तीन पाई आ गया। अब आप मुझे बताइए कि इस ट्राइंगल का एरिया कितना बनेगा? तो आप कहोगे <coughs> कि area triangle A P Q कितना बनेगा? तो ये बनेगा रूट तीन बटे चार, रूट तीन बटे चार और तीन रूट तीन का स्क्वायर। तो ये आ जाएगा सत्ताईस रूट तीन अपॉन में क्या चार, ये आ जाएगा सत्ताईस रूट तीन अपॉन में चार। अब इसका आपको ये वाला पार्ट चाहिए और आपको ये वाला पार्ट चाहिए, तो आप कह सकते हो कि सर ये जो एरिया आ जाएगा ये आ जाएगा दो, सर्किल का एरिया आ गया तीन पाई, जो सेक्टर का एरिया है वो तीन पाई प्लस का सत्ताईस रूट तीन बटे चार का आपको दो बटे तीन हिस्सा लेना है, तो सत्ताईस रूट तीन बटे चार का दो बटे तीन हिस्सा मुझे लेना है और ये कितना बनेगा नौ, नौ रूट तीन बटे में दो, नौ रूट तीन बटे में दो। और ट्रायंगल एबीसी का एरिया कितना बनेगा? तो ट्रायंगल एबीसी की साइड कितनी होगी? ट्रायंगल एबीसी की साइड है चार रूट तीन, तो ट्रायंगल एबीसी का एरिया कितना होगा? अगर मैं इसके एरिया की बात करता हूँ तो इसका एरिया होगा रूट तीन बटे चार गुणा में चार रूट तीन का स्क्वायर, ये आ जाएगा रूट तीन बटे चार गुणा में चार रूट तीन कितनी बार, दो बार, तो इससे ये कैंसिल हो जाएगा, चार तिया बारह, ये आ जाएगा बारह रूट तीन स्क्वायर सेंटीमीटर, ये आ जाएगा बारह रूट तीन स्क्वायर सेंटीमीटर। क्या आ जाएगा? बारह रूट तीन स्क्वायर सेंटीमीटर। दोबारा देख लीजिए, ट्रायंगल एबीसी का एरिया होगा रूट तीन बटे चार गुणा में चार रूट तीन गुणा में चार रूट तीन, चार रूट तीन चार से चार कट गया तो ये आ जाएगा चार तिया बारह, बारह रूट तीन स्क्वायर सेंटीमीटर, बारह रूट तीन स्क्वायर सेंटीमीटर आपका एरिया आ जाता है। तो इसे यहाँ अप्लाई कर देंगे, ये आ जाएगा बारह रूट तीन। उसके बाद ये आ जाएगा बच्चों नाइन पाई। अब सॉल्व करते हैं, नाइन पाई में से छः पाई कैंसिल हो जाएगा, कितना आ जाएगा तीन पाई। ठीक है, यहाँ हम थोड़ा कैलकुलेशन स्टार्ट करते हैं। नाइन पाई में से तीन दूनी छः जाएगा, कितना आ जाएगा तीन पाई बचेगा। उसके बाद फिर बारह पाई और नाइन पाई, नाइन रूट तीन बटे दो का से अगर मैं दो की मल्टीप्लाई करूँगा तो नाइन रूट तीन आ जाएगा। तो बारह रूट तीन में से नाइन रूट तीन घटाएंगे तो तीन रूट तीन आ जाएगा, वो भी प्लस का। तो तीन पाई प्लस का रूट तीन आ जाएगा, जिसमें मैं अगर तीन कॉमन ले लूँ तो पाई प्लस का रूट तीन आपका आंसर आ जाता है। पाई प्लस तीन कॉमन लेने के बाद पाई प्लस का रूट तीन, तो ये दो हटा दीजिए या यहाँ से तीन हटा दीजिए, तो कोई प्रिंटिंग मिस्टेक है ये यूपीएससी की तरफ से ही, तो बी आपका आंसर हो जाता है पाई तीन पाई प्लस का रूट तीन आपका आंसर बन जाएगा। ठीक है, चलिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये। अगला सवाल, अगला सवाल ये है कि केंद्र O1 और O2 वाले दो सर्कल्स हैं touching each other at place inside rectangle of side 9 centimetre 8 centimetre respectively shown in the figure given below. What is the sum of the area of the two circles? दोनों सर्कल्स के एरियाज का सम कितना होगा? तो दोनों सर्कल्स के एरियाज का सम कितना होगा? तो ये आपका 9 सेंटीमीटर नहीं दे रखा, ये आपका 8 सेंटीमीटर है और ये आपका 9 सेंटीमीटर। अच्छा, अगर ये 8 सेंटीमीटर है तो मैं कह सकता हूँ ये 4 होगा और ये भी कितना होगा, 4 होगा, क्योंकि ये डायमीटर है तो डायमीटर का हाफ ऑफ कर देंगे तो रेडियस हो जाएगा। दोनों वृत्तों के क्षेत्रफलों का योग करने से पहले दोनों वृत्तों की त्रिज्या आपके पास होनी चाहिए। त्रिज्या मुझे सीधा सीधा निकलती दिखाई नहीं दे रही है, तो मैं एक राइट एंगल ट्रायंगल बनाने की कोशिश करूंगा, जहां भी दो सर्किल मुझे एक दूसरे के साथ टच करते दिखाई दे रहे हैं और उनसे मिलाने वाली कोई लाइंस दिखाई दे रही हैं, तो सबसे पहले मैं राइट एंगल ट्रायंगल बनाने की कोशिश करूंगा। From where can I get right angle triangle, वो देखिए यहाँ मिलेगा। अगर मैं इस लाइन को आगे बढ़ा देता हूँ तो ये मुझे एक राइट एंगल पर, इसके पैरेलल में एक लाइन और खींच देता हूँ। तो ये आप मुझे बताइए कि ये इसको अगर मैं आर मान लेता हूँ तो ये भी कितना होगा, आर होगा। तो ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट अगर टोटल चार है तो ये वाला पार्ट आपका चार माइनस आर हो जाएगा, और ये चार होगा तो ये आपका चार प्लस आर हो जाएगा।
ये आपका चार प्लस आर हो जाना है, ठीक है। उसके बाद ये वाला पार्ट कितना हो जाएगा, तो आप कहोगे कि सर ये चार है, टोटल आपका नौ है तो ये पाँच हो जाएगा, तो इस वाले पार्ट को आप पाँच माइनस आर कह सकते हो। तो सीधा है, आपका बेस कितना हो गया, बेस हो गया पाँच माइनस आर, परपेंडिकुलर कितना हो गया, परपेंडिकुलर हो गया चार माइनस आर, हाइपोटेनस कितना हो गया, हाइपोटेनस हो गया चार प्लस आर, चार माइनस आर, चार प्लस आर और एक। अब अगर मैं आर की वैल्यू वन टू थ्री से स्टार्ट करता हूँ पुट करना, तो वन रखता हूँ, आर की वैल्यू वन रखता हूँ तो सेटिस्फाई होती दिखाई दे रही है। पाँच में से एक गया चार, चार में से एक गया तीन और चार और एक पाँच, तीन चार पाँच, पाइथागोरस ट्रिपलेट सेटिस्फाई हो गई। इसका मतलब आर की वैल्यू कितनी सेटिस्फाई हो गई, वन सेटिस्फाई हो गई। तो आर वन है और ये बड़ा आर आपका चार है, तो इनका एरिया का सम कितना हो जाएगा, तो आप कह सकते हो कि सर इनके एरिया का जो सम हो जाएगा चार का स्क्वायर साथ में पाई प्लस का एक का स्क्वायर और साथ में पाई, यानी कि पाई आर स्क्वायर होता है। तो दोनों का एरिया कितना बनेगा, सोलह पाई प्लस का एक पाई, यानी कि आपका एरिया आ जाएगा कितना, सेवनटीन पाई आपका टोटल एरिया बन जाएगा, ठीक है। तो बहुत बार आपका अनलिमिटेड टाइम सीडीएस में इस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं कि दो सर्कल्स को एनी हाउ वो टच करके दे देगा, फिर आपसे एक को ये एक फिगर छुपा देगा और एक डाटा आपसे पूछेगा। तो उस केस में आपको इतना पता होना चाहिए कि <clears throat> एक दो कॉन्सेप्ट इसमें लगते हैं। जैसे अगर आप यहाँ से यहाँ तक जा रहे हैं तो ये वाला अगर रेडियस है तो ये भी आपका रेडियस होगा। तो इस तरह के बेसिक चीज़ें आप ड्यूरिंग प्रैक्टिस समझ सकते हैं। आ जाइए आगे बढ़ते हैं। थीटा के संबंध में इनमें से कौन सा सही है? चलो तो थीटा के संबंध में तो आप मुझे बताइए, थीटा ये है, थीटा ये है तो ये कितना होगा, तीन होगा, ये कितना होगा, ये चार होगा। तो टेन थीटा बराबर चार अपॉन तीन होगा। भाई परपेंडिकुलर आपका चार आ रहा है, परपेंडिकुलर आपका कितना आ रहा है, परपेंडिकुलर आपके हिसाब से कितना आया भाई, थीटा के हिसाब से ये परपेंडिकुलर है तो चार आएगा, थीटा के हिसाब से ये बेस है तो तीन आएगा। तो आपका टेन थीटा बराबर चार बटे तीन हो गया, टेन थीटा बराबर चार बटे तीन हो गया।
अच्छा, चार बटे तीन का मतलब, चार बटे तीन का मतलब होता है वन पॉइंट थ्री। अब ये one point three three tan के किस वैल्यू के बीच में है, तो मैं कह सकता हूँ कि टेन ज़ीरो की जो वैल्यू है वो ज़ीरो होगी, टेन थर्टी की वैल्यू जो है वो वन अपॉन में रूट थ्री होगी, टेन फोर्टी फाइव की जो वैल्यू है वो वन होगी, और टेन सिक्सटी की जो वैल्यू है वो रूट तीन होगी। रूट तीन का मतलब है वन पॉइंट सेवन वन। तो मैं कह सकता हूँ कि टेन वन पैंतालीस की वैल्यू वन है, टेन सिक्सटी की वैल्यू वन पॉइंट सेवन सेवन है, वन और वन पॉइंट सेवन वन के बीच में ये है, तो इसका मतलब आपका जो थीटा है वो फोर्टी फाइव और सिक्सटी के बीच में होगा। ठीक है, आगे बढ़िए। छायांकित क्षेत्र का क्षेत्रफल कितना है? अब छायांकित क्षेत्र का क्षेत्रफल एक बार देख लेते हैं। तो सबसे पहले अगर मैं इसको मिटा देता हूँ ये, तो छायांकित क्षेत्रफल क्षेत्रफल किस तरह से निकालेंगे? तो सबसे अगर मैं इसको P और इसको Q मान लेता हूँ, तो छायांकित क्षेत्र का क्षेत्रफल निकालने के लिए आपको एक तो ये चाहिए क्या, ये है आपका ये है आपका एक trapezium, trapezium O one O two P Q P O या P Q O two O one आपका एक क्या है, ट्रेपेजियम है। इस ट्रेपेजियम में से अगर इस ट्रेपेजियम में से आप ये दोनों सेक्टर्स निकाल दें तो आपको एरिया मिल जाएगा, किसका, इस शेडेड एरिया मिल जाएगा। आपको सबसे पहले trapezium O one O two Q P निकालना है, उसके बाद इसमें से दोनों सेक्टर्स हटा देने हैं। ठीक है, तो area trapezium O one O two Q P minus का, अब आपको सेक्टर्स, दोनों sectors, sector one plus sector two ये हटा देने। Area O one O two Q P किस तरह से निकलेगा समझिए, ये कितना है, ये आपका चार दे रखा है, ये कितना है, ये आपका एक दे रखा है, और ये आपका कितना है, ये आपका कितना था, ये आपका था, ये टोटल पाँच, पाँच में से आपका एक गया तो ये भी कितना है, ये चार आ गया। तो अब इसका एरिया किस तरह से निकलेगा, तो ये एरिया निकलेगा एक बटा दो पैरेलल साइड्स कितनी है? पैरेलल साइड है एक चार है और एक एक। उसके बाद जो इनके बीच की हाइट है वो चार है, तो पाँच चौक बीस, बीस माइनस एक दस। इसमें से सेक्टर वन किस तरह से निकलेगा? सेक्टर वन आप इसे मान लीजिए, ये सेक्टर वन मान लीजिए। ये सेक्टर वन का मतलब है पाई इंटू चार का स्क्वायर और थीटा अपॉन में तीन सौ साठ, पाई इंटू चार, और ये कितना होगा? तो ये वाला जो सेक्टर होगा, सेक्टर वन आपका, ये होगा पाई इंटू चार का स्क्वायर गुणा में थीटा अपॉन में कितना, तीन सौ साठ, प्लस सेक्टर टू। सेक्टर टू के लिए हमें एरी इसका एंगल पता होना चाहिए। अगर ये थीटा है तो बच्चों ये आपका ये भी थीटा होगा, क्यों? क्योंकि ये अल्टरनेट एंगल्स हैं। अगर ये अल्टरनेट एंगल्स हैं तो ये थीटा, तो ये वाला एंगल कितना हो जाएगा? तो आप कहोगे कि सर ये वाला एंगल हो जाएगा 180 माइनस थीटा। तो अगर ये वाला एंगल आपका 180 माइनस थीटा हो गया तो अब कुछ भी नहीं बच रहा है क्वेश्चन में। क्वेश्चन ये कह रहा है कि पाई रेडियस है वन का स्क्वायर और आपको टोटल चाहिए 180 माइनस थीटा और अपॉन में कितना, 360। अब आप इसे सॉल्व कर लीजिए बस, तो इससे दो बार जाएगा ये, तो ये आ जाना है दस, दस में से सोलह, सिक्सटीन पाई थीटा अपॉन में three sixty plus pi by two, एक सौ अस्सी अपॉन थीटा, ये आ जाएगा पाई गुणा में वन एट्टी अपॉन में थ्री सिक्सटी और ये आ जाएगा minus pi into theta upon में तीन। सॉल्व करेंगे तो दस माइनस सिक्सटीन पाई थीटा में से पाई थीटा घटाएंगे तो फिफ्टीन पाई थीटा अपॉन में थ्री सिक्सटी बचेगा और साथ में बचेगा पाई बाई, इससे ये चौबीस बार जाएगा बस। अब आगे बढ़ते हैं, ये आ जाएगा टेन माइनस का पाई थीटा अपॉन में ट्वेंटी फोर प्लस का पाई बाई टू। ट्वेंटी फोर अगर मैं कॉमन एलसीएम ले लेता हूँ तो चौबीस की दस से गुणा होगी तो दो सौ चालीस आ जाएगा।
माइनस पाई थीटा ऐसे ही रहेगा। उसके बाद फिर बारह पाई वो भी माइनस का होगा, ये माइनस होगा ये भी, तो माइनस का बारह पाई और अपॉन में चौबीस, तो 240 माइनस बारह pi minus pi theta upon में चौबीस आपका आंसर हो जाएगा। तो सी अपना आंसर हो। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कैलकुलेशन अगर आप कर रहे हैं तो। अब आप इस पर आ जाइए, ए बी सी डी छः सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त का व्यास है, ए बी बी सी और सी डी आपस में बराबर हैं। आपको बताना है कि अर्धवृत्त ए बी को अर्धवृत्त मान व्यास मानकर अर्धवृत्त खींचा गया है और बी सी को भी डायमीटर मानकर अर्धवृत्त खींचा गया है और ए डी को भी डायमीटर मानकर अर्धवृत्त खींचा गया है। तो अब आपको ये बताना है ए डी को डायमीटर मानकर अर्धवृत्त और साथ में पूरा सर्किल बनाया गया है। आपको बताना है कि शेडेड एरिया और अनशेडेड एरिया का रेशियो कितना है। तो इसके लिए ना तो मुझे रेशियो रेडियस पता करने की ज़रूरत है, ना मुझे कोई चीज़ पता करने की ज़रूरत है। सिर्फ अगर मुझे रेशियो मिल रहा है रेडियस या डायमीटर का, तो उससे मैं एरिया का रेशियो निकाल सकता हूँ, क्योंकि मुझे पता है कि डायमीटर का रेशियो अगर दो सर्किल हैं, सर्किल फर्स्ट सर्किल सेकंड, तो जो एरिया का रेशियो होगा वो एरिया का रेशियो डायमीटर फर्स्ट का स्क्वायर कर दूंगा, रेशियो डायमीटर सेकंड का स्क्वायर कर दूंगा। यानी कि दो डायमीटर्स का अगर मैं स्क्वायर कर देता हूं, चाहे वो सेमी सर्किल है चाहे वो सर्किल है या क्वार्टर सर्किल्स की कंपैरिजन हो रही है, तो उस केस में एरिया का जो रेशियो होगा वो डायमीटर के स्क्वायर के रेशियो के बराबर होगा या रेडियस के स्क्वायर के रेशियो के। तो इस केस में डायमीटर दे रखी है तो मैं सीधा सीधा डायमीटर का रेशियो चेक करूंगा। तो ये ए बी बी सी और सी डी आपस में बराबर हैं तो मैं इन्हें एक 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 मान लेता हूँ। इसकी डायमीटर एक है तो इसका एरिया कितना होगा, तो आप कहोगे कि सर इसका एरिया होगा एक का स्क्वायर एक। अच्छा, इसका एरिया कितना होगा, तो इसका एरिया होगा दो का स्क्वायर यानी कि चार। और इस टोटल का एरिया कितना होगा, तो इस टोटल का जो एरिया होगा वो होगा तीन का स्क्वायर यानी कि कितना, नौ होगा। तो अगर इसका नौ होगा तो इसका भी, इस सेमी सर्किल का भी कितना होगा, नौ होगा। तो अब आप मुझे बताओ कि टोटल एरिया कितना बनेगा शेडेड एरिया। अगर मैं शेडेड की बात कर रहा हूं और अनशेडेड की बात कर रहा हूं, शेडेड और अनशेडेड, अगर मैं शेडेड एरिया और अनशेडेड एरिया की बात कर रहा हूं तो शेडेड कितना मिला, आप कहेंगे कि सर शेडेड जो मिल रहा है वो मिल रहा है नौ में से आप पाँच घटा दीजिए, नौ में से पाँच घटा देंगे तो कितना मिलेगा, चार मिलेगा। तो नौ में से आपने पाँच घटा दिया तो चार मिलेगा। अच्छा, अनशेडेड कितना मिल रहा है, तो नौ ये हो गया और चार तेरह और एक चौदह हो गया, यानी कि नौ प्लस का चार प्लस का एक, तो कह सकता हूँ तो ये चार और चौदह का रेशियो है, तो इसका मतलब ये आ जाएगा दो रेशियो सात। इस टाइप के क्वेश्चन सीडीएस पूछता रहा है, पूछता रहेगा नए नए कलेवर में। आपको बस बेसिक्स पता होने चाहिए और आप सॉल्यूशन तक पहुंच सकते हैं। अगला सवाल, अगला सवाल ये है कि perimeter of the shaded region कितना होगा। ध्यान दीजिए, perimeter of the shaded region कितना होगा। तो सबसे पहले मुझे ये पता करना है कि इसकी रेडियस कितनी है, तो इसकी रेडियस है आपकी छः। अगर इसकी रेडियस छः है तो मैं कह सकता हूँ कि पूरी डायमीटर कितनी होगी। तो आप कहोगे कि सर यहाँ से यहाँ तक जो पूरी डायमीटर होगी वो ट्वेल्व होगी। ट्वेल्व के तीन टुकड़े करेंगे तो ये चार इसकी डायमीटर होगी और ये कितना होगा, आठ होगा। तो सबसे पहले अगर आप उसको पूरी पेरीमीटर चाहिए शेडेड रीजन की, तो आपको क्या क्या चाहिए होगा। आपको चाहिए होगा सबसे पहले ये वाला पार्ट, उसके बाद ये वाला पार्ट, उसके बाद ये वाला पार्ट। ये आपकी शेडेड रीजन की पेरीमीटर होगी, मतलब circumference of this semi circle, circumference of this semi circle और circumference of bigger semi circle. अगर आपके पास ये तीनों है तो तीनों जोड़कर आप पेरीमीटर दे सकते हैं किसकी, सब। तो circumference of bigger semi circle कितना होगा। तो अगर मुझे सेमी सर्किल की सर्कमफेरेंस निकालनी है, सेमी सर्किल की सर्कमफेरेंस निकालनी है, तो देखिए अगर सर्कमफेरेंस आपको निकालनी है तो सर्कमफेरेंस सर्किल की और सेमी सर्किल, ये कोई बात नहीं बताएगा। पाई इंटू डी यानी कि डायमीटर, ये सर्किल की सेमी सर्कमफेरेंस होती है, और पाई इंटू are ये आपकी क्या होती है, से इसकी किसकी होती है, ये सेमी सर्किल की सर्कमफेरेंस होती है। तो अगर इसकी रेडियस क्या था, इसकी जो रेडियस थी वो छः थी, तो अगर इसकी रेडियस छः थी तो इसकी सर्कमफेरेंस होगी सिक्स पाई, इसकी रेडियस होगी, सर्कमफेरेंस होगी सिक्स पाई, इसके हिसाब से इसकी सर्कमफेरेंस होगी दो पाई, और इसके हिसाब से इसकी जो सर्कमफेरेंस होगी वो होगी चार पाई। तो टोटल सर्कमफेरेंस आपकी कितनी आ गई, छः चार दस, दस और दो बारह पाई। बारह पाई आपका पेरीमीटर हो गया शेडेड रीजन का। ठीक है, ये सारे के सारे क्वेश्चंस थे ज्योमेट्री और मेंसुरेशन के जो आपके सीडीएस फर्स्ट 2024 में पूछे गए हैं। आशा करता हूँ चीज़ें आपकी समझ में आई होंगी। कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। धन्यवाद।